उत्तराखंड छोड़कर मुंबई में बच चुके पाड़ियों का दिल आज भी पहाड के लिए धड़कता है। इसलिए तो उत्तराखंड प्रवासियों ने संगठन मना कर गरीब बच्चों के शिक्षा और महिलाओं को सोरोजगार देने के लिए मदद करने का फैसला किया ह अब वो कई तरीके से अपने इलाके के लोगों की मदद करेंगे। अचल महासंग ने तिहरी गड़वाल के द्वारी गाओं में तक्नीकी शिक्षा और महिलाओं के स्वरोजगार के लिए कारे किये। जिसके तहट महिलाओं को सिलाई मशीन के साथ सथ शिक्षा प्राप्त कर रहे गरीब बच्चों को 500 रुपे महिने और दूद की साहता दी जा रही है। अध्यक्ष ने कहा कि आने वाले समय में हम अपने सेवा के इस कारे को सभी जिलों में ब्रवन करके और आगे बढ़ाएंगे। तो हमने तक उसके बाद 2-6-7 क्लास के बच्चों को लिया। मतिप्रदेश की महिलाओं के आर्थिक सशक्ति करण के उद्दिश्य से समवेधन शिल मुख्यमंत्री शिवरा सिंग चोहान द्वारा मुख्यमंत्री लाडली बहना योजना का उपहार सभी पात्र महिलाओं को दिया गया है। इसके तहद उन्हें प्रतिमाह एक हजार रुपे दिये जाएंगे। ये राशी सीधे उनके बैंक खातों में पहुँचाई जाएगे। योजना की प्रत्रिया बेहसरल और निशुल को है। योजना से जुड़ने के लिए बहनों को कहीं भटकने की आवश्यक्ता भी नहीं है। दस जूल को पहली किस्त बहनों के खाते में आजाएगी एक हजार रुपे या की पहली किस्त। वो खबरें जो आपके काम की है। वो खबरें जो आपके लिए जरूरी है। हर आम और खास से चुड़े मसले। हर मसले का सटीक विश्लेश कर। हम करते हैं सत्य का अनुवेशां। दखल नीउज आपके हत्रे। आप देख रहे हैं दखल नीउज।